Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टेन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था सुंगमी ने हुआन से झूठ बोल दिया था कि गोयुन ने उनके रिश्ते के बारे में बताने के लिए मना किया था। अब हुआन कंफ्यूज हो गया था कि क्या गोयुन इतनी बुरी है जितनी सुंगमी उसे बताती है। फिलहाल तो उसने गोयुन से बोलना कम कर दिया था और वो उसे इग्नोर कर रहा था। गोयुन भी सोच में पड़ जाती है कि इसका मूड मौसम की तरह इतनी जल्दी जल्दी क्यों बदल रहा है। तो वहीं सुंगमी ने झूठ बोल दिया था और अब वो घबरा रही थी। सुंगमी की ये चालू मॉम उससे पूछती हैं कि क्या हुआ, तब सुंगमी उन्हें सारा सच बता देती है। आंटी भी सरप्राइज होती हैं। सुंगमी से कहती हैं कि तूने ठीक किया, लेकिन अब तुझे हुआन से कुछ दिन दूर रहना होगा और ध्यान रखना तेरी बात पे उसे शक ना हो। खैर अब अगले दिन हुआन सुबह सुबह पाँच बजे उठ जाता है। बाहर आके देखता है तो दादी भी उठी हुई एक्सरसाइज कर रही थी। हुआन कहता है, दादी आज आप जल्दी नहीं उठ गई? दादी कहती हैं, मैं पूरी जिंदगी सुबह पाँच बजे उठी हूँ, लगता है आज गलती से तू जल्दी उठ गया है। हुआन कहता है, वो तो मैं एक्सरसाइज के लिए बाहर जा रहा था। खैर तब हुआन अपनी दादी से पूछता है कि आप हमेशा कहती हैं कि गोयुन आपकी लाइफ सेवर है, उसने आपको सिर्फ गिरने से ही तो बचाया होगा और वो हॉस्पिटल ले गई। दादी कहती हैं, चलो शुक्र है तुमने पूछा तो सही कि तुम्हारी दादी को हुआ क्या था। दादी कहती हैं कि मैं सीढ़ियों से नीचे गिर गई थी और उस समय किसी ने मेरे ऊपर ध्यान नहीं दिया, कुछ लोगों ने तो मेरा पर्स भी लूट लिया और जब मेरी हॉस्पिटल में आँख खुली तो मेरे सामने गोयुन थी। डॉक्टर ने कहा कि अगर ये मुझे सही टाइम पे नहीं लाती तो मैं वहीं मर जाती। हुआन ये जान करके हैरान होता है। दादी कहती हैं, अब तुम गोयुन से और नफरत मत करने लगना, क्योंकि अगर उस दिन वो मेरी जान नहीं बचाती तो ये सारी जायदाद अपने आप तुम्हारी हो जाती और वो तुमसे ये जायदाद नहीं छीन पाती। हुआन कहता है, दादी हम इतने बुरे भी नहीं हैं। वो गुस्सा होकर के वहां से चला जाता है। तो अब आगे रेस्टोरेंट के प्रमोशन के लिए इन लोगों ने एक इवेंट रखा था और उसी के पर्चे बांटने के लिए इन्हें जाना था। हुआन कहता है, आपने मेरा नाम तो लिया ही नहीं। तब मैनेजर ली कहते हैं कि तुम गोयुन के साथ जाओगे। ये दोनों ही हैरान होते हैं। तब मिस्टर ली हुआन से कहते हैं, मुझे अभी तुम्हारे ऊपर यकीन नहीं है, इसीलिए तुम असिस्टेंट मैनेजर गोयुन के साथ जाओगे। हुआन अंदर तो मना नहीं कर पाता है, मगर बाहर आके गोयुन से कहता है, लाओ मुझे मेरे हिस्से के पर्चे दे दो, मैं बांट लूंगा। गोयुन उसे लेक्चर देने लगती है। हुआन कहता है, मुझे तुम्हारा लेक्चर नहीं सुनना। वो उसके साथ ही जाने लगता है। अब ये लोग जब ये पर्चे ओल्ड एज होम में बांटने के लिए जाते हैं तो हुआन देखता है कि गोयुन वो सबके साथ कितनी अच्छी है, तो फिर वो झूठ कैसे बोल सकती है। खैर आगे गोयुन हुआन से कहती है, अब यहाँ पे अंदर तुम जाओगे और तमीज से जाना। हुआन कहता है, मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है। वो अंदर जाता है और आज उसने किसी से भी बदतमीजी से बात नहीं की थी। गोयुन हैरान थी कि हुआन अब सीख रहा है। खैर हुआन यहाँ से बाहर आते ही गोयुन से कहता है, अब हम अलग अलग जाएंगे। गोयुन कहती है, अब बस बहुत हो गया, मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारा मूड मौसम की तरह चेंज क्यों होता रहता है। कल ही तुमने कहा था कि हम पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अलग रखेंगे, फिर अब क्या हो गया? हुआन कहता है, तुमने ही कहा था कि मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ। गोयुन कहती है, मगर इस बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली है, फिर अब क्या दिक्कत हुई है?
हुआन कहता है, तुम्हारे कितने चेहरे हैं? गोयुन कहती है, मैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ। अगर मैं अच्छी होती तो तुम्हारी जायदाद कभी भी नहीं लेती। शायद मैंने ही तुम्हें समझने में गलती कर दी थी। तुम शुरुआत से ऐसे ही हो। गोयुन यहाँ से चली जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ घर पे जुंग की मॉम ने तो जुंग और पार्क की शादी कराने का सोच लिया था। पार्क के डैड से भी बात कर ली थी और दादी से भी बात कर ली थी। जुंग तो बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। वहीं दूसरी तरफ हुआन वो अपने दोस्त के रेस्टोरेंट में गया था, जहाँ पे कोई उनका भाई भी था। खैर हुआन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज था और अपने दोस्त से पूछता है, क्या सुंगमी झूठ बोल सकती है? तब हुआन का दोस्त कहता है, मुझसे ज़्यादा अच्छे से तो तू सुंगमी को जानता है। तब हुआन कहता है, मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि वो दूसरी इंसान भी झूठ नहीं बोल रही है। खैर तभी हुआन गोयुन के भाई को देखता है। योंग ने गोयुन के भाई को अपना कजिन बता दिया था। हुआन देखता है कि इस लड़के को भी ऑटिज्म है और उसे पता था कि गोयुन के भाई को भी ऑटिज्म है, लेकिन अभी वो इस बात पे इतना ज़्यादा गौर नहीं करता है। खैर आगे हुआन घर पे आता है तो उसकी मॉम और बहन खुश होकर के उससे कहती हैं, अब बहुत जल्द जुंग और पार्क की शादी होने वाली है। तब हुआन पूछता है, क्या आपने पार्क से पूछा कि उसकी ज़िंदगी में कोई और लड़की है या फिर नहीं? आंटी कहती हैं, मैंने उसके डैड से पूछ लिया है, वो कह रहे हैं कि कोई और लड़की नहीं है। मगर हुआन को डाउट था। तो वहीं आगे हुआन जब बाथरूम से निकलता है तभी गोयुन भी बाथरूम में ही जाने वाली थी। हुआन कहता है, इधर क्या देख रही हो, उधर देखो। तभी गोयुन को याद आता है कि हुआन ने उससे कहा था कि वो मेकअप करने से लड़की नहीं बन जाएगी। तो गोयुन भी कहती है, तुम्हारे अंदर कुछ है जो देखूंगी। वो ये कह करके बाथरूम में ही चली जाती है। खैर अगले दिन भी दोनों बस स्टॉप पे एक दूसरे को इग्नोर कर रहे थे, मगर बस के अंदर हुआन देखता है गोयुन को उन लड़कों के बीच में खड़े होने में परेशानी हो रही है, इसीलिए वो उसे अपनी तरफ खींच लेता है और इसके बाद तो दोनों को कुछ कुछ फील होने लगता है। खैर गोयुन वो बस से उतरती है तो हुआन को थैंक यू बोलती है, मगर हुआन उसे इग्नोर करता हुआ चला जाता है। खैर वहीं दूसरी तरफ हुआन की मॉम जुंग का रिश्ता लेकर के पार्क के पास पहुंच गई थी, मगर पार्क उनसे कहता है, मुझे माफ़ कीजिए, मैं किसी और को पसंद करता हूँ। आंटी बहुत ही ज़्यादा हैरान होती है और जब ये वाली बात जुंग को पता चलती है तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ गोयुन को काम से लेने के लिए पार्क पहुंचा था क्योंकि आज वो उसके साथ डिनर पे जाने वाला था। हुआन इन दोनों को साथ में जाता हुआ देख लेता है और उसे नहीं समझ में आ रहा था कि उसे बुरा क्यों लग रहा है। खैर पार्क तो गोयुन को अपने घर ले आया था और गोयुन पूछती है कि भला हम यहाँ पे क्यों आए हैं। तब पार्क कहता है, तुमने पूरी फैमिली के लिए खाना बनाया था मगर मेरे लिए ही अपने हाथ से खाना नहीं बनाया, तो आज तुम मेरे लिए खाना बनाओगी। गोयुन मना कर रही थी मगर पार्क कहता है, मेरे लिए तो कोई खाना बनाने वाला ही नहीं है। वो उसे इमोशनल ब्लैकमेल करने लगता है और उसके बाद गोयुन मान जाती है, मगर इन दोनों को साथ में ही जाते हुए पीछे से जुंग ने देख लिया था, जो कि पार्क से बात करने के लिए आई थी। अब गोयुन तो पार्क के घर पे आके उसके लिए खाना बना रही थी, मगर वहीं दूसरी तरफ जुंग वो तो बहुत ही ज़्यादा रो रही थी। हुआंग घर पहुंच के अपनी मॉम से पूछता है कि इसे क्या हुआ।
तब आंटी कहती हैं कि ये सब कुछ उस गोयुन की वजह से हुआ है, क्योंकि पार्क हमारी जुंग को नहीं, उस गोयुन को पसंद करता है, इतना कि आज वो उसके घर पे भी गई है। ये वाली बात दादी भी सुन लेती हैं। तो वहीं हुआन तो ये सब कुछ सुन करके बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ गया था, लेकिन ऐसे नहीं लग रहा था कि ये गुस्सा उसकी बहन की वजह से है, बल्कि वो तो इसलिए गुस्सा था कि क्यों गोयुन पार्क को पसंद करती है। वो बहुत ही ज़्यादा इनसिक्योर हो गया था। तो दूसरी तरफ खाना खाने के बाद पार्क और गोयुन वॉक पे ही निकल जाते हैं और यहाँ पे पार्क इनडायरेक्टली गोयुन को कन्फेस करने लगता है। वो गोयुन से कहता है, काश हम दोनों रोज़ साथ में ऐसे ही खाना खा सकते हैं। गोयुन कहती है, आप कहना क्या चाहते हैं? तब पार्क कहता है, मैं तुम्हारा बड़ा भाई नहीं बल्कि तुम्हारा मैन बनना चाहता हूँ। गोयुन इतनी ज़्यादा हैरान होती है कि कुछ बोल ही नहीं पाती। तब पार्क उसे कहता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। पार्क गोयुन से कहता है कि मैं चाहता हूँ तुम अपनी ज़िंदगी खुल के जियो। गोयुन कहती है वो भी चाहती है, मगर वो उसकी फीलिंग्स को एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। वो उससे माफ़ी मांगती है। तब पार्क कहता है कोई बात नहीं, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर लूँगा। कहने को तो ये इंतज़ार है, मगर मैं तो हमेशा एक दोस्त की तरह तुम्हारे साथ हूँ। तो वहीं दूसरी तरफ घर पे हुआन अभी भी इस बारे में सोच रहा था, तो उसकी मॉम तो दादी से जाकर के कहती हैं कि अब आप इस लड़की को घर से निकाल दीजिए, देखिए तो सही, पहले हमारा पैसा ले गई और अब मेरी बेटी का होने वाला पति भी ले गई। दादी मना करती हैं कि वो कोई उनको नहीं निकालेंगी, मगर जब वो जुंग को रोता हुआ देखती हैं तो उन्हें बहुत बुरा लग रहा था अपनी पोती के लिए। इतना कि जब गोयुन घर पे वापस लौट करके दादी से बात कर रही थी तो दादी आज उससे ढंग से बात नहीं करती हैं और उसे अपने रूम में जाने के लिए कह देती हैं। और जब गोयुन अपने रूम में जा रही थी तभी आंटी आ जाती हैं और उससे झगड़ा करने लगती हैं कि तुम मेरी बेटी से पार्क को कैसे छीन सकती हो। और तो और जुंग भी लड़ने लगती है गोयुन से। गोयुन को तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, वो कुछ बोले उससे पहले ही हुआन आकर के अपनी मॉम और बहन को अंदर ले जाता है और फिर इन्हें समझाने लगता है क्या तुम्हारे अंदर थोड़ी सेल्फ रिस्पेक्ट है या फिर नहीं। वो पार्क है जो तुम्हें पसंद नहीं करता बल्कि उसे पसंद करता है। क्या दुनिया में लड़के खत्म हो गए हैं जो तुम उसी के पीछे पड़ी हुई हो? बाहर खड़ी गोयुन ने भी ये सब कुछ सुन लिया था। इधर पार्क के डैड भी पहुंच गए थे उसे डांटने के लिए और पार्क को पता चल जाता है कि इस समय हुआन की फैमिली में क्या चल रहा है। अब उसे टेंशन होने लगती है कि गोयुन के साथ क्या हो रहा होगा। तो वहीं अगली सुबह गोयुन देखती है कि दादी का बिहेवियर उसके साथ थोड़ा चेंज हुआ है। उसे पता था कि कोई भी उसके साथ बैठ के खाना तो चाहता ही नहीं है, इसीलिए वो बिना खाना खाए ही वहां से चली जाती है। आगे हुआन देखता है बस स्टैंड पे भी उसे गोयुन दिखाई नहीं देती है। अब जब ये लोग काम के लिए पहुंचते हैं तो आज मैनेजर ली बताते हैं कि इन सारे एम्प्लॉयज़ को आपस में एक दूसरे के लिए इन कार्ड्स पे विशेष लिखनी है। वो तारीफ भी कर सकते हैं और कोई सजेशन भी दे सकते हैं। हुआन को ये काम बकवास लगता है, मगर जब बारी आई थी कि वो गोयुन के बारे में क्या लिखे तो वो सोचने लगता है। फिर वो गोयुन को देखने लगता है। गोयुन भी हुआन के बारे में कुछ लिख रही थी। अब आगे दोनों एक साथ ही ये विश कार्ड बॉक्स में डालने के लिए पहुंचते हैं और उसके बाद हुआन गोयन से कहता है कि आज साथ में पोस्टर लगाने के लिए नहीं जाना है। खैर दोनों पोस्टर लगाने के लिए चले जाते हैं और गोयन हुआन से टेप काटने के लिए कहती है, मगर इससे तो ये भी नहीं कट रहा था। गोयन कहती है, जरा आ करके अब इसे पकड़ो तुम। हुआन पोस्टर पकड़ लेता है, मगर अब गोयन को तंग करने लगा था। कभी पोस्टर ऊपर कर देता है तो कभी बहुत ही नीचे कर देता है। गोयन कहती है, जरा ढंग से काम करो। अब इसके बाद जब वो पोस्टर पे टेप लगाने लगी थी तो अनजाने में हुआन के कुछ ज़्यादा ही नज़दीक चली जाती है, जिससे हुआन की धड़कनें ऊपर नीचे हो जाती हैं। गोयन कहती है, ये पोस्टर क्यों छोड़ दिया? बेचारा हुआन क्या बताए, वो खुद ही अपनी फीलिंग्स को लेकर के बहुत कंफ्यूज है। तब गोयन कहती है कि अब ऐसे ही पोस्टर पकड़े रहोगे? वो हाथ नीचे कर लेता है। अब गोयन ऐसे ही राह चलते लड़के को पोस्टर देती है और उससे कहती है, हमारे रेस्टोरेंट की एनिवर्सरी में आप ज़रूर आइएगा। तो ये लड़का कहता है, क्या आप वहाँ पे मिलेंगी? गोयन हाँ बोल के हंसने लगती है। मगर हुआन वो गोयन को ऐसे हंसता देख करके बहुत ही ज़्यादा Jealous होने लगा था। और इस लड़के के जाने के बाद गोयन से कहता है, ज़रूर तुम्हें कोई बात तो है, जब भी लड़कों को देखती हो अपने आप चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है, शायद इसीलिए तुम और पार्क डेट कर रहे हो। तब गोयन कहती है, हम लोग डेट नहीं कर रहे हैं, हम रिलेशनशिप में नहीं हैं। हुआन कहता है, क्या फिर तुम उसके घर क्यों गई थी? गोयन कहती है, हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रह रहे हैं, क्या एक लड़की एक लड़के के घर नहीं जा सकती है? इसमें तो कोई भी बड़ी बात नहीं है। हुआन कहता है, मगर तुम्हारी वजह से घर में कितना हंगामा हो गया। अब आगे हुआन कुछ ज़्यादा ही बोल देता है, तुम सच में एक कार्टून कैरेक्टर की तरह हो, जो कि अपने फादर के मरने के बाद और अपने भाई के खोने के बाद भी इतनी आसानी से हंस लेती है। गोयन कहती है, हो गया तुम्हारा। हुआन कहता है, शायद कुछ ज़्यादा बोल दिया। गोयन कहती है, तुम सच में बुरे हो। वो लोग जिनके पेरेंट्स मर जाते हैं या जिनके अपने खो जाते हैं, क्या वो कभी हंसते नहीं हैं? अगर वो रोते हैं तो लोग कहते हैं कि हमेशा रोता रहता है, और अगर हंसते हैं तो उसमें भी दिक्कत है। वो ये क्या करके चली जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ पार्क वो जुंग से मिलने के लिए गया था, क्योंकि इसने रो रो करके अपनी तबीयत बिगाड़ ली थी। और वहाँ जाकर के वो उससे कहता है कि वो गोयन को पसंद करता है, मगर वो रिलेशनशिप में नहीं है, क्योंकि गोयन उसे अपना बड़ा भाई मानती है। जुंग पूछती है, आप उसे क्यों पसंद करते हैं? पार्क कहता है, उसके सोचने का तरीका और उसका साफ दिल। मगर ये सारी बातें जुंग के सिर के ऊपर से जा रही थी। तो वहीं दूसरी तरफ जब हुआन और गोयन लंच के लिए जाते हैं, तब गोयन लंच नहीं कर रही थी। तब हुआन गोयन से कहता है, तुमने सुबह नाश्ता भी नहीं किया था। मगर गोयन थी भी तो उसी की वजह से उदास। खैर आगे जब ये लोग वापस से रेस्टोरेंट पहुंचते हैं, तब मैनेजर ली इन्हें वो सारे विश कार्ड्स दे देते हैं। इन कार्ड्स के अंदर सिर्फ विशेस लिखी थी, लेकिन लिखने वाले का नाम नहीं लिखा था, वो सामने वाले को पहचानना था। हुआन को लगता है कि गोयन ने तो उसकी सिर्फ बुराई ही की होगी, मगर एंड में उसे एक कार्ड मिलता है जिसमें लिखा था, भले ही तुम्हें गुस्सा जल्दी आता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम बुरे इंसान हो। अब हुआन सोच में पड़ गया था कि ये कार्ड उसे किसने दिया है। अब हुआन एक एक करके सबके बारे में सोचने लगता है और उसका दिमाग कहता है कि नहीं, ये लोग तो कभी भी तेरी तारीफ कर ही नहीं सकते हैं। खैर आगे बस स्टॉप पे भी गोयन कुछ परेशान थी और हुआन उसे कहता है, बस आ गई है, तुम्हें चलना नहीं है। गोयन कहती है, तुम जाओ, मैं कुछ देर बाद आऊंगी।
हुआन वहाँ से चला जाता है, मगर आज गोयुन घर जाती नहीं है। उल्टा उसका फ़ोन आता है कि वो आज अपनी दोस्त के यहाँ पे रुकेगी। ये सुन करके हुआन को अच्छा नहीं लगता और वो कहता है कि उसने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। तो वहीं दादी सोच में पड़ जाती हैं कि वो आज घर क्यों नहीं आई। और फिर दादी को याद आने लगता है कि गोयुन ने उनके साथ कितना अच्छा व्यवहार किया था जब वो अपनी याददाश्त भूल गई थी। तो वहीं गोयुन घर इसलिए नहीं गई थी क्योंकि उसे उन लोगों के बीच थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा था। मगर गोयुन किसी की बुराई नहीं कर रही थी, वो अपनी दोस्त से इन सब की तारीफें ही कर रही थी। तो वहीं हुआन को भी गोयुन की चिंता हो रही थी। फिर वो गोयुन की वो डायरी पढ़ने लगता है जो कि गोयुन ने उसे काम सिखाने के लिए दी थी, और तब वो नोटिस करता है कि ये राइटिंग तो बिल्कुल उस कार्ड वाली राइटिंग से ही मैच होती है। वो समझ गया था कि गोयुन ने उसे वो तारीफ वाला कार्ड दिया है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलता है बहुत जल्द।